पिछले वीडियोस के अंदर मैंने आपको बताया कि white balance क्यों इंपॉर्टेंट है, white balance होता क्या है, कलर टेम्परेचर्स क्या हैं, केल्विन सेटिंग्स क्या हैं, और आज तीसरे और आखिरी वीडियो के अंदर मैं आपको ये बताऊंगा कि किस तरीके से अपने कैमरा के अंदर आप कस्टम white balance को सेट कर सकते हैं। आज आपको ऑडियो में थोड़ी सी इको सुनाई दे रही होगी, वो इसलिए क्योंकि आज हम मेरे स्टूडियो में हैं। स्टूडियो काफ़ी बड़ा है और एक्चुअली मुझे आइडिया नहीं है कि किस तरीके से मैं यहाँ पर इस साउंड को कंट्रोल करूँ। तो अगर आपके पास में कुछ आइडियाज़ हों तो प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स के अंदर लिखकर मुझे बताइएगा, एंड I try कि नेक्स्ट टाइम मैं इस इको को ज़्यादा कंट्रोल कर सकूँ। तो चलिए अब शुरुआत करते हैं। तो कस्टम white balance को सेट करने के लिए आपको कैमरा को रेफरेंस देना होता है व्हाइट कलर का। आप व्हाइट का भी दे सकते हैं, आप ग्रे कार्ड को भी यूज कर सकते हैं, बहुत सारे अलग-अलग टूल्स हैं। पर एक चीज का आप ध्यान रखिए कि जब भी आप कैमरा के अंदर कस्टम white balance को सेट करते हैं तो उसका इम्पैक्ट ज्यादा जेपेग फाइल्स के ऊपर होता है, क्योंकि जो जेपेग फाइल्स हैं उनके अंदर कलर इनबिल्ट हो जाता है, प्रोसेस हो जाती हैं वो इमेजेस। तो उन इमेजेस के अंदर white balance को बाद में चेंज करना आसान नहीं होता। आप कर सकते हैं फोटोशॉप में ले जा करके, लेकिन उसके बाद जो कलर्स प्रोड्यूस होंगे वो अच्छे नहीं होते और बहुत ज़्यादा मेहनत आपको करनी पड़ेगी और हर बार जेपेग फाइल का जो क्वालिटी होगी वो रिड्यूस होती चली जाएगी। वहीं अगर आप रॉ फाइल के अंदर शूट कर रहे हैं, जो कि मैं आपको हमेशा रिकमेंड करूंगा कि रॉ फाइल्स के अंदर ही आप अपना शूट कीजिए, तो रॉ फाइल्स के अंदर भी जब आप कस्टम white balance को सेट कर लेते हैं तो उसके बाद अगर आपको सिस्टम में ले जाकर हल्का फुल्का ट्वीक करने की जरूरत पड़ती है, थोड़ा सा चेंज करने की जरूरत पड़ती है, तो आप इजीली कर सकते हैं। अब मैं क्यों कहता हूं कि रॉ फाइल के अंदर भी आपको कस्टम white balance को सेट कर लेना चाहिए, उसके पीछे एक बहुत सिंपल सा रीजन है। अगर आपने कस्टम white balance सेट नहीं किया या आप आइडिया के साथ चले और आपने सोचा कि मैं बाद में सिस्टम पे ले जा करके इसको करेक्ट कर लूंगा, तो यहां पर एक तो आपका प्रोसेसिंग टाइम बढ़ जाएगा, दूसरा आप जब सिस्टम में ले जाकर कलर्स को करेक्ट करेंगे तो वहां पर आपके मॉनिटर के ऊपर डिपेंड करेगा कि वो आपको कलर्स क्या दिखा रहा है। सो अगर आपका मॉनिटर आपको सही कलर्स नहीं दिखाएगा तो आप जो भी एडजस्टमेंट करेंगे white balance के अंदर वो और ज्यादा इमेज को खराब कर देगी। सो it's better कि आप शूट के टाइम पर या शूट से पहले ही आप कस्टम white balance को सेट कर लें। सो मैं यहाँ पर आपको कुछ टूल्स दिखाता हूँ जो कि मैं यूज़ करता हूँ। ज़रूरी नहीं है कि आप उन टूल्स को यूज़ करें, आप नॉर्मल वाइट पेपर भी यूज़ कर सकते हैं। पर एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि वाइट पेपर में यूजली या तो ब्लू टिंट होता है या उसके अंदर येलो टिंट होता है, और आपका कैमरा अगर उसको white balance में कस्टम की सेटिंग के अंदर लेगा तो उसके ऊपर भी वो टिंट आने के चांसेस होंगे। सो it's better कि एक अच्छा ग्रे कार्ड आप अपने पास ले लें, या जो मैं आपको टूल्स दिखाने वाला हूं आप उनको अगर खरीद लेते हैं, आप उनको अगर यूज करेंगे तो हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि आपका जो कलर क्वालिटी है, जो आपकी कलर टोन्स हैं, जो आप प्रोड्यूस करेंगे वो बहुत एक्चुअल आएंगे। सो, यहाँ पर मेरे पास में ये दो चीज़ें हैं, एक है कलर चेकर Passport और दूसरा है ExpoDisc। ये दोनों बहुत कमाल की चीज़ें हैं, आप दोनों में से कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। ExpoDisc का एडवांटेज ये है कि जब आप शूट कर रहे हैं तो शूट करते टाइम ही ये आपको कस्टम white balance को बिल्कुल एक्यूरेटली दे देता है। और अगर आप कलर चेकर Passport यूज कर रहे हैं तो उसका एडवांटेज ये है कि आपने यहाँ पे कस्टम व्हाइट बैलेंस ले लिया और उसके बाद इसके अंदर कुछ कलर पैटर्न्स भी हैं, इनको यूज करके आप और ज़्यादा एक्यूरेट कलर प्रोफाइल को क्रिएट कर सकते हैं अपने सिस्टम में, फिर चाहे आप लाइटरूम यूज कर रहे हो या कैप्चर वन यूज कर रहे हो। अब मैं एक एक करके आपको ये दोनों टूल्स यूज करके दिखाऊंगा कि किस तरीके से आप इन दोनों टूल्स को यूज करके अपने कैमरा में कस्टम व्हाइट बैलेंस को सेट कर सकते हैं। आज मेरे साथ में है अंशुल। अंशुल के ऊपर हम डेमोन्स्ट्रेशन करेंगे। Anshul is a professional model and a fitness trainer. So Anshul, आप एक बार वहां पे पहुंच जाइए। सबसे पहले हम यूज करने जा रहे हैं कलर चेकर Passport को। कलर चेकर Passport को यूज करने के लिए इसके अंदर जो ग्रे पार्ट दिया हुआ है, हम उस ग्रे पार्ट को यूज करेंगे। और ये ध्यान रखिएगा, आप जो भी रेफरेंस ले रहे हैं उस रेफरेंस के ऊपर लाइट्स पड़नी चाहिए। सो, अभी यहाँ पे जो लाइट्स पड़ रही हैं वो मेरी कंटिन्यूस लाइट्स हैं जो कि मैं वीडियो के लिए यूज कर रहा हूँ, पर पीछे वहां पर मेरे पास में स्टूडियो फ्लैश लगी हुई है। तो स्टूडियो फ्लैश जब इसके ऊपर पड़ेगी और जब कैमरा मेरा रेफरेंस इससे लेगा तो तभी कैमरा को एक्यूरेट कस्टम व्हाइट बैलेंस मिलेगा। सो, पहले हम एक्सपोजर को यहाँ पे करेक्ट कर लेते हैं। तो अभी मेरी जो कैमरा सेटिंग है वो है one by one sixty, F eight, I S O hundred. एक शॉट हम यहाँ पे लेकर के देखते हैं। ओके, सो एक्सपोजर बिल्कुल करेक्ट है, लेकिन white balance जो आप यहाँ पे देख रहे हो वो ब्लू टोन दिखाई दे रही है क्योंकि white balance आउट है। तो इससे पहले कि मैं कस्टम व्हाइट बैलेंस लूं, यहाँ पर मैं आपको एक बार केल्विन से भी करके दिखाता हूँ। सो, हमने यहाँ पर आई प्रेस किया। ये सेटिंग्स अलग-अलग हो सकती हैं यहाँ पे कैमराज में, तो आपका जो भी कैमरा है उसका जो भी मॉडल है उसके हिसाब से आपको जाना है। तो यहाँ पर 5200 अभी केल्विन यहाँ पे मेरा सेट है and I will go by 5500। एक बार ओके करते हैं यहाँ से, right, and here you go. So grey आपको ग्रे दिखाई दे रहा है यहाँ पर, स्किन टोन भी बिल्कुल परफेक्ट आ रही है यहाँ। लेकिन एक बार कस्टम व्हाइट बैलेंस लेकर के जब आप देखेंगे तो आपको दिखाई दे जाएगा कि इस इमेज के अंदर और कस्टम व्हाइट बैलेंस के इमेज के अंदर कितना डिफरेंस आता है। अब हम यहाँ पर आते हैं प्री के ऊपर। आपके अलग-अलग ब्रांड्स के अंदर अलग-अलग सेटिंग्स होती हैं कस्टम की, किसी में कस्टम व्हाइट बैलेंस है, यहाँ पे Nikon के कैमरास के अंदर प्री होता है। तो यहाँ पे प्री में आपके पास ऑप्शंस हैं D one, D two, D three, D four, D five, D six, यानी कि आप छह अलग-अलग लोकेशंस के या छह डिफरेंट टाइप के व्हाइट बैलेंस को मेजर करके यहाँ पे अपने पास रख सकते हैं। सो हम सबसे पहले चलते हैं डी वन के अंदर। जब हम डी वन पे जाएंगे तो नीचे यहाँ पे लिखा आ रहा है measure mode. So measure mode के ऊपर हमारे को क्लिक करना है। कलर चेकर Passport है उसका जो ग्रे एरिया मैंने मॉडल को दिया हुआ है वो यहाँ पर आना चाहिए। ओके, हम वापस अब ये इमेज को कैप्चर करते हैं एंड now see this.
Now this is the accurate white balance. यहाँ कोई कास्ट नहीं है इस इमेज के अंदर, बिल्कुल परफेक्ट टोन स्किन के ऊपर मिल रही है, प्रॉपर जो बैकग्राउंड है वो ग्रे है, so everything is perfect now. और आप बिल्कुल गारंटी के साथ ही कह सकते हैं कि अब जो आपने इमेज कैप्चर की है वो इमेज बिल्कुल एक्यूरेट कलर्स को प्रोड्यूस कर रही है। अब इस सेकंड डेमोन्स्ट्रेशन के अंदर हम यूज करेंगे ExpoDisc को। सो ExpoDisc को आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसके अंदर एक साइड व्हाइट है और एक तरफ इस तरीके से टेक्सचर्ड है। सो व्हाइट वाली साइड को हम लेंस के ऊपर लगाएंगे और वहां जाएंगे जिस तरफ हमारा मॉडल खड़ा हुआ है। कैमरा को या लेंस को हम लाइट की तरफ पॉइंट करेंगे जिससे कि लाइट इस टेक्सचर्ड एरिया के ऊपर पड़े और इस व्हाइट एरिया से लेंस के थ्रू कैमरा के अंदर इमेज कैप्चर हो जाए और वो इमेज ही होगा रेफरेंस हमारे कैमरा के लिए, कस्टम व्हाइट बैलेंस के लिए। तो चलिए अब इसको यूज करके देखते हैं। ExpoDisc को यूज करने के लिए हम लेंस के आगे इस तरीके से ExpoDisc को लगाते हैं और उसके बाद आप देखेंगे स्क्रीन जो है येलोइश आपको टोन के अंदर यहाँ पे नजर आ रही है। सो उसके बाद यहाँ पर हम मेजर करेंगे तो मेजर करने के बाद हमारे को एक्यूरेट white balance मिल जाएगा। ColorChecker Passport के अंदर और ExpoDisc के अंदर जो एडवांटेज जो है या जो डिफरेंस है वो ये है कि ये आपको फुल स्क्रीन के ऊपर इमेज को देगा, यानी कि आपके सेंसर को प्रॉपर इमेज मिलेगी। और वहीं ColorChecker Passport क्योंकि साइज में छोटा है तो कैमरा उठा करके आगे जाना पड़ता है। लेकिन यहाँ पर एक और दूसरी प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम यह है कि इसको मैं लगाया जब इस तरीके से तो मेरे लिए ज़रूरी है कि मैं इसको लाइट की तरफ पॉइंट करूं। अगर मैं लाइट की तरफ पॉइंट नहीं करूंगा या मल्टीपल लाइट सोर्सेज इसके ऊपर नहीं पड़ेंगे सो एक्यूरेट color balance यहाँ पे नहीं मिल सकता। सो यहाँ पर भी बेस्ट तरीका यह है कि हम यहाँ पर इस कैमरा को उठा करके लेके जाएं उस तरफ और वहां से हम पिक्चर लें। पर एक हम रेफरेंस के लिए यहाँ पर भी एक शॉट लेकर के देख लेते हैं। हम यहाँ पर D4 पे जाते हैं, D4 पे मेजर मोड ऑन किया and again I will press okay, data acquired. Now let's see कि क्या यहां पर हमारे को अब ठीक white balance मिला है। अगर आप आउटडोर के अंदर हैं तो आउटडोर में आप क्या कर सकते हैं, आप स्काई की तरफ इसको पॉइंट करके आप इमेज को कैप्चर कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपको बिल्कुल एक्यूरेट white balance मिल जाएगा। I hope कि अब आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से आप अपने कैमरा में कस्टम व्हाइट बैलेंस को सेट कर सकते हैं। मैं जो यहाँ पे कैमरा यूज कर रहा था वो था Nikon का Z seven two. आप किसी भी Nikon के कैमरा के अंदर सेम तरीके से कस्टम व्हाइट बैलेंस को सेट कर सकते हैं। अगर आप किसी और ब्रांड का कैमरा यूज कर रहे हैं तो वहां पर मैनुअल में जाकर के आप चेक कर लीजिए कि किस तरीके से आप उसके अंदर कस्टम व्हाइट बैलेंस को सेट करेंगे। तरीका यही होगा, चाहे आप ColorChecker Passport use करें या ExpoDisc use करें या व्हाइट पेपर यूज करें, तरीका यही है, पर शायद उसके अंदर फंक्शन अलग हो सकते हैं।
अगर आपके पास में कुछ सवाल हैं या आपको कुछ कंफ्यूजन है तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर आप मुझसे पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि आपके सारे सवालों के जवाब दे सकूं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक it, और अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए। थोड़ा मोटिवेशन मिल जाती है, अच्छा लगता है, मुझे पता होता है किन लोगों के लिए मैं वीडियोज़ बना रहा हूँ। और ये बेल आइकन जो है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि जब भी मैं नया वीडियो बनाऊँ तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए और आप उसको देख सकें।